Bharat ki nai Rastrapati dropdi Murmu. Dropdi Murmu ने विपक्षी उम्मीदवार यशवंत सिन्हा को आसान मुकाबले में हरा दिया। अब देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनने जा रही dropdi Murmu ने अब एक दो नहीं बल्कि पांच नए कीर्तिमान अपने नाम लिखवा लिया है। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए की उम्मीदवार dropdi Murmu ने आज गुरुवार को राष्ट्रपति चुनाव में बड़ी जीत हासिल करते हुए इतिहास रच दिया है। उन्होंने चुनाव में विपक्षी दलों के संयुक्त उम्मीदवार यशवंत सिन्हा को एक बेहद आसान मुकाबले में हरा दिया। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार की ओर से उम्मीदवार बनाए जाने और फिर कई अन्य राज्य सरकारों तथा क्षेत्रीय राजनीतिक दलों की ओर से समर्थन का ऐलान किए जाने के बाद से ही dropdi Murmu की जीत तय मानी जा रही थी। अब चुनाव में ऐतिहासिक जीत के बाद नए राष्ट्रपति के खाते में कई नए कीर्तिमान शामिल हो गए हैं। एक नज़र डालते हैं मुर्मू की ओर से रचे गए उन पांच कीर्तिमानों के बारे में। आज़ाद भारत में पैदा होने वाली पहली राष्ट्रपति। राष्ट्रपति का चुनाव जीतने के साथ ही dropdi Murmu ने सबसे बड़ा कीर्तिमान अपने नाम कर लिया है और वह कीर्तिमान है आज़ाद भारत में जन्म लेने वाली पहली ऐसी नेता जो देश की राष्ट्रपति बनी। इनसे पहले देश में अब तक जितने भी राष्ट्रपति हुए हैं वो सब के सब 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले के पैदा हुए नेता हैं। 24 जुलाई को रिटायर होने जा रहे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले पैदा हुए थे। उनका जन्म 1 अक्टूबर 1945 को हुआ था। कोविंद से पहले के सभी राष्ट्रपति का जन्म तो आज़ादी मिलने से करीब दो दशक पहले यानी 1930 से पहले हुआ था। 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को जन्म लेने वाली dropdi Murmu भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उस अनोखी लिस्ट में शामिल हो गई हैं जिन्होंने आज़ादी के बाद जन्म लिया और वर्तमान में देश के दोनों शीर्ष पदों पर उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद के पैदा हुए नेताओं का कब्जा हो गया है। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2014 तक देश के दोनों शीर्ष पदों, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, को संभालने वाले सभी नेताओं का जन्म आज़ादी से पहले ही हुआ था। हालांकि मई 2014 में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री पद का शपथ लेने के साथ ही आज़ाद मुल्क का इतिहास बदल गया, क्योंकि मोदी आज़ाद भारत में जन्म लेने वाले पहले प्रधानमंत्री बने, लेकिन राष्ट्रपति के तौर पर यह रिकॉर्ड नहीं टूटा था। लेकिन अब मुर्मू की जीत ने इस सूखे को भी खत्म कर दिया है। देश को मिलेगी सबसे युवा राष्ट्रपति। dropdi Murmu राष्ट्रपति पद पर काबिज होने वाली देश की सबसे युवा राष्ट्रपति होने जा रही हैं। 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को जन्मी मुर्मू अभी चौंसठ साल की हैं। 25 जुलाई को पद संभालने के समय वह चौंसठ साल एक महीना और आठ दिन हो जाएंगी। इस लिहाज से वह चंद दिनों के अंतर से यह रिकॉर्ड अपने नाम करेंगी। देश के सबसे युवा राष्ट्रपति का रिकॉर्ड अब तक नीलम संजीव रेड्डी के नाम दर्ज था, जो 1977 के चुनाव में निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे। रेड्डी 25 जुलाई 1977 को राष्ट्रपति पद संभालने वाले तब सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति बने।
उस समय उनकी उम्र चौंसठ साल दो महीने और छह दिन थी। देश के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति का नाम के आर नारायणन है। नारायणन ने सतहत्तर साल पाँच महीने 21 दिन की उम्र में 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को राष्ट्रपति पद की शपथ ली थी। पहली आदिवासी नेता जो होंगी राष्ट्रपति। dropdi Murmu एक आदिवासी नेता हैं। देश को अब तक के आर नारायणन और रामनाथ कोविंद के रूप में दो दलित राष्ट्रपति मिले हैं, लेकिन आदिवासी समुदाय से कोई भी नेता शीर्ष संवैधानिक पद पर नहीं आ सका। आदिवासी बिरादरी से देश को ना कोई प्रधानमंत्री मिला और न ही राष्ट्रपति। यहां तक देश के अन्य शीर्ष पदों यानी गृह मंत्री, वित्त मंत्री और रक्षा मंत्री भी आदिवासी समुदाय से नहीं मिला, लेकिन अब मुर्मू ने राष्ट्रपति बनकर इतिहास रच दिया है। राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल करने के साथ ही वह देश की पहली आदिवासी महिला बन गई हैं जो देश की राष्ट्रपति होंगी। मुर्मू इससे पहले 2015 से 2021 तक झारखंड की राज्यपाल रह चुकी हैं। उन्होंने बतौर राज्यपाल भी इतिहास रचा क्योंकि वह झारखंड में राज्यपाल के रूप में कार्यकाल पूरा करने वाली पहली हस्ती थी। देश की पहली पार्षद जो शीर्ष पद पर पहुंची। देश के इतिहास में यह पहली बार हुआ है जब कोई पार्षद राष्ट्रपति का चुनाव जीतने में कामयाब हुआ है। dropdi Murmu ऐसी पहली नेता बन गईं जो पहले पार्षद रहीं और अब राष्ट्रपति बनने जा रही हैं। उड़ीसा में जन्मी dropdi ने भुवनेश्वर स्थित रमादेवी महिला कॉलेज से बीए की डिग्री हासिल की। बतौर शिक्षक अपने करियर की शुरुआत करने वाली मुर्मू ने राजनीति में कदम रखा तो वह यहाँ भी बेहद कामयाब रही। मुर्मू साल उन्नीस सौ सत्तानवे में पार्षद बनी। इसके तीन साल बाद वह 2000 में पहली बार विधायक बनी। इस दौरान राज्य में भाजपा बीजेडी सरकार में दो बार मंत्री भी रही। राज्य में मंत्री पद का भार संभालने के बाद dropdi Murmu झारखंड की राज्यपाल बनी। वह झारखंड की पहली महिला राज्यपाल रही। यही नहीं, वो देश के किसी भी प्रदेश की राज्यपाल बनने वाली देश की पहली आदिवासी महिला नेता भी रही। राष्ट्रपति देने वाले राज्यों की लिस्ट में ओडिशा की एंट्री। राष्ट्रपति का चुनाव जीतने के साथ ही dropdi Murmu ने ओडिशा के लिए कीर्तिमान रच दिया है। वह ओडिशा से इस शीर्ष पद पर पहुंचने वाली पहली राजनेता बन गई हैं। अब तक हुए चौदह राष्ट्रपतियों में से सात राष्ट्रपति का नाता दक्षिण भारत से रहा, जबकि देश के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद का संबंध बिहार से था और वह लगातार दो बार राष्ट्रपति पद पर रहे। dropdi Murmu देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति होने जा रही हैं। इससे पहले देश की पहली महिला राष्ट्रपति देने का गौरव महाराष्ट्र को मिला, जब 2007 में प्रतिभा पाटिल राष्ट्रपति बनी। ऐसी और जानकारी के लिए हमें सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।